आज की फिल्म को स्टार्ट करने से पहले हमें एग्जॉर्सिज्म वर्ड को समझना बहुत जरूरी है। दरअसल एग्जॉर्सिज्म क्रिश्चियनिटी में भूत भगाने की प्रक्रिया को कहा जाता है और आज की हमारी कहानी ऐसी ही प्रक्रिया पर आधारित है जिसमें सच्ची दोस्ती की लड़ाई बुरी आत्माओं से होने वाली है। So without wasting any time चलिए स्टार्ट करते हैं आज की कहानी को। Hollywood silver screen presenting my best friend's exorcism. तो कहानी की शुरुआत में हम एबी और ग्रेशन नाम की दो बेस्ट फ्रेंड्स को बात करते हुए देखते हैं, जहां हमें पता चलता है कि ग्रेशन जल्द ही अपनी फैमिली के साथ दूसरे टाउन में शिफ्ट होने वाली है, इसीलिए इनके पास एक साथ बिताने के लिए ज्यादा समय नहीं है। एबी ग्रेशन को पिकअप करने के लिए आती है, जहां से ये लोग साथ में स्कूल चले जाते हैं। स्कूल में ग्रेशन और एबी अपने बाकी के दोस्त मार्गरेट और ग्ली से मिलते हैं, जहां पर मार्गरेट का बॉयफ्रेंड वॉलेस भी होता है और यहीं पर ये सब गर्ल्स मिलकर मार्गरेट के लेक हाउस में पार्टी करने का फैसला करते हैं। लेकिन ये पार्टी सिर्फ गर्ल्स के लिए थी, इसलिए वॉलेस को वहां आना अलाउड नहीं था। जिधर अब एबी पार्टी में जाने के लिए अपने पेरेंट्स से परमिशन ले रही होती है, जहां हमें पता चलता है कि एबी की मॉम ग्रेशन को कुछ खास पसंद नहीं करती है, पर इससे इनके प्लान पे कुछ ज्यादा असर नहीं पड़ता है, क्योंकि वीकेंड के आते ही सब मार्गरेट के लेक हाउस पर पहुंच जाते हैं। ये सारी फ्रेंड्स आपस में बैठकर वहां पर बात कर रहे होते हैं, जहां मार्गरेट एक पुराने हाउस की तरफ इशारा करके बताती है कि यहाँ बहुत पहले एक रिचुअल में मौली नाम की लड़की की बलि दी गई थी और माना जाता है कि तब से वो इसी घर में भटक रही है। लेकिन ये सब मार्गरेट की इन बातों को पुरानी कहानी समझकर उस पर भरोसा नहीं करती है। जिधर ये लोग एक नए एडवेंचर को खोजते हुए ये डिसाइड करते हैं कि हम लोग इस घर के अंदर जाएंगे और इस मनगढ़ंत कहानी को गलत प्रूव करेंगे। मार्गरेट ओजा बोर्ड लेकर अंदर चली जाती है, जहां पर वो इन सबको घोस्ट से बात करने का आइडिया देती है, जिस पर पहले तो सब मना करते हैं, लेकिन मार्गरेट के काफी समझाने के बाद सब मान जाते हैं। और जैसे ही वो सब उस बोर्ड पर हाथ रखकर उससे सवाल पूछते हैं, वो बोर्ड हिलने लगता है, जिससे ये सब लोग बहुत बुरी तरह से डर जाते हैं। और तभी अचानक से दरवाजे पर जोर जोर से आवाज होने लगती है। एबी हिम्मत कर कर गेट को खोल देती है, जहां पर एक आदमी मास्क पहने खड़ा होता है, जिसको देखकर सब डर जाते हैं। लेकिन वो मास्क वाला आदमी वॉलेस होता है, जो सबको डरा देता है, जिसको देखने के बाद मार्गरेट बोलती है कि मैंने ही वॉलेस को यहाँ पर बुलाया था। लेकिन बाकी के लोग मार्गरेट के इस फैसले से खुश नहीं होते हैं, क्योंकि ये ट्रिप सिर्फ लड़कियों के लिए था। लेकिन फिर भी इन सबको वॉलेस को अपने इस पार्टी में इंक्लूड करना पड़ता है, जो उनको कुछ खाने के लिए ड्रग्स देता है, जिसके मजे सभी लोग लेते हैं और एक एक करके स्विमिंग करने के लिए चले जाते हैं। लेकिन एबी अपना मेकअप उतरने के डर से पानी के अंदर नहीं जाती है, जिसका मार्गरेट मजाक उड़ाती है, जिससे गुस्सा होकर वो वहाँ से चली जाती है। और उसे गुस्सा होता देख ग्रेशन भी उसके पीछे चली जाती है। अब ये दोनों जंगल में घूम रहे होते हैं कि तभी इन्हें अब वो पुराना घर दिखाई देता है, जिसमें वो रिचुअल परफॉर्म किया गया था। ग्रेचन उसके अंदर चलने के लिए कहती है, लेकिन एबी मना कर देती है। वो बोलती है कि जब हमने ओजा बोर्ड से उससे बात करने की कोशिश करी थी तो ओजा बोर्ड हिलने लगा था, जिसका मतलब ये है कि यहाँ पर सुपर नेचुरल पावर्स हैं। लेकिन फिर भी ग्रेशन के काफी बोलने पर वो उसके साथ घर के अंदर चली जाती है, जहाँ कुछ अजीब सी आवाजें सुनाई देती है। और जब ये लोग घर के थोड़े और अंदर जाते हैं तो उन्हें वहाँ एक अजीब सा पेड़ दिखाई देता है, जिसमें से एक आंख इन्हें देख रही होती है। ये दोनों डर जाते हैं और वहाँ से भागने लगते हैं, लेकिन ग्रेशन वहीं गिर जाती है और उसके पैर में चोट लग जाती है। लेकिन फिर भी वो भागने की कोशिश करती है, लेकिन तभी उसे कोई पीछे से खींच लेता है। उधर एबी वहाँ से बाहर निकलकर ग्ली और मार्गरेट से मिलती है, जहां उसे पता चलता है कि वॉलेस तो अपने घर चला गया है। लेकिन ग्रेशन को ढूंढने के लिए ये तीनों वापस उस घर में चली जाती हैं, जहां उन्हें ग्रेशन तो मिल जाती है, लेकिन उसका बिहेवियर बहुत बदला बदला सा लग रहा था, मानो कि जैसे वो ग्रेशन हो ही ना। जिसके बाद अब अगले दिन हमको स्कूल में द लेमन ब्रदर नाम के एक बैंड का शो होता हुआ दिखाया जाता है, जहां उस बैंड का एक मेंबर क्रिस ग्रेशन की तरफ देखता है और समझ जाता है कि कुछ तो गड़बड़ है। और जैसे जैसे दिन बीत रहा है ग्रेशन की हालत भी बिगड़ती जा रही है। उसने खाना और नहाना छोड़ दिया है और यही बात जब वॉलेस उससे बोलता है तो वो गुस्सा हो जाती है और उस पर उल्टियां कर देती है। और ऐसे ही सारी अजीब घटनाओं के साथ ये दिन बीत जाता है। जिधर अब रात में जब ग्रेशन सो रही होती है तो उसकी चादर को कोई खींचता है, जिससे वो उठ जाती है। वो डर के अपनी चादर को नीचे जमीन पर पड़ा हुआ देखती है, जिसमें कुछ हलचल हो रही होती है, जिसको देखने के लिए ग्रेशन हिम्मत करती है और वो चादर को हटा देती है, लेकिन वहाँ पर कोई नहीं होता है, जिसको देखकर वो शॉक भी होती है और डर भी जाती है, क्योंकि उसे वहाँ पर किसी के होने का एहसास हुआ था। अब यहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हम एबी को देखते हैं, जिसे ग्रेशन की चिंता हो रही होती है, इसलिए वो उससे मिलने उसके घर जाती है। लेकिन ग्रेशन के डैड उसे उससे मिलने से मना कर देते हैं, इसलिए एबी चुपचाप अपनी कार को लेकर वहां से जा रही होती है। लेकिन तभी ग्रेशन आकर उसकी कार में बैठ जाती है। वो बोलती है कि जब से हम उस ट्रिप से वापस आए हैं तब से हर रात मुझे अपने पास किसी के होने का एहसास होता है। मुझे हर वक्त ऐसा लगता है जैसे कोई मेरे ऊपर बैठा हुआ है, जो हर वक्त मुझे देखता रहता है। वो बताती है कि पहली बार उसने मुझ पर उसी पुराने हाउस में हमला किया था और तब से हर वक्त मैं उसको महसूस करती हूँ। जिसे सुनकर एबी का शक सबसे पहले वॉलेस पर जाता है। उसको लगता है कि शायद उसी ने उस पुराने घर में ग्रेशन के साथ जबरदस्ती की होगी, लेकिन ग्रेशन नहीं चाहती थी कि उसकी इस हालत के बारे में किसी को पता चले, इसलिए वो एबी से प्रॉमिस लेती है कि प्लीज तुम ये बात किसी को नहीं बताओगी। लेकिन एबी को अपने दोस्त की चिंता होती है, इसीलिए वो ये सारी बात ग्रेशन के पेरेंट्स को बता देती है। लेकिन उसके पेरेंट्स को अपनी बेटी से ज्यादा शायद उनकी रेपुटेशन प्यारी थी, इसलिए वो एबी को वहाँ से जाने के लिए कहते हैं, जिनके कहने पर एबी वहाँ से चली जाती है। लेकिन अभी भी उसको ग्रेशन की फिक्र थी, इसलिए वो इस बार स्कूल की हेड सिस्टर कैथरीन को जाकर सारी बात बता देती है। लेकिन उसके पास पहले ही ग्रेशन के पेरेंट्स का कॉल आ चुका था, इसीलिए वो एबी को वार्निंग देती है कि अगर तुमने ग्रेशन का नाम खराब करने की कोशिश करी तो मैं तुम्हारी स्कॉलरशिप बंद कर दूंगी। लेकिन अभी भी एबी अपनी दोस्त ग्रेशन को बचाना चाहती थी, इसलिए मजबूरन वो उसी पुराने घर में वापस चली जाती है, जहां पर वो कुछ फोटोज को क्लिक करती है और फोटोज क्लिक करते वक्त उसको एक दीवार पर एंड्रास लिखा दिखता है। और जब वो उस घर को थोड़ा और सर्च करती है तो उसको वहां पर वॉलेस की पसंदीदा बियर की बोतल भी मिलती है, जिससे उसका वॉलेस पर शक यकीन में बदल जाता है। वो घर आकर ये सारी बात ग्ली को बताती है, जहां पर मार्गरेट भी होती है, जो एबी की ये बातें सुनकर उससे गुस्सा हो जाती है। और अगले दिन जब स्कूल में मार्गरेट और ग्ली एबी से मिलती हैं तो वो दोनों उसको इग्नोर कर देती हैं। उधर वॉलेस भी एबी पर गुस्सा करता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरा नाम खराब करने की। यहाँ तक तो सब ठीक था क्योंकि एबी को इन सबसे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन हद तो तब हो जाती है जब ग्रेशन भी आकर एबी से नाराज हो जाती है क्योंकि उसने उसका प्रॉमिस तोड़ दिया था। एबी के इंटेंशंस अच्छे थे, इसलिए उसे सबकी नाराजगी सहनी पड़ रही थी। जिसके बाद अगले दिन इनके स्कूल में कार्निवल होता है, जहां ग्रेशन एबी से माफी मांगती है और वो उसे एक गेम खेलने के लिए मना लेती है, लेकिन वो एबी को जानबूझकर पानी में गिरा देती है, जिससे उसका पूरा मेकअप निकल जाता है और सब उस पर हंसने लगते हैं, जिससे निराश होकर एबी वॉशरूम में चली जाती है, जहां पर आकर ग्रेशन उससे बात करने की कोशिश करती है, लेकिन एबी उसको देखकर गुस्सा हो जाती है और उसको बहुत भला बुरा सुनाती है, जिसको सुनकर ग्रेशन रोते हुए अपने आप को चोट पहुंचाने लगती है और तभी उसे एक आवाज सुनाई देती है जो इन सारी चीजों के लिए उसको ब्लेम कर रही थी। वो दोनों वहां से चली जाती हैं, जिसके बाद रात के वक्त ग्रेशन के घर का सेफ्टी अलार्म अपने आप चालू हो जाता है, जिसको उसके पेरेंट्स बंद करने की कोशिश करते हैं। उधर दूसरी तरफ ग्रेशन के साथ कुछ अजीब सी चीजें होने लगती हैं, लेकिन अलार्म की आवाज इतनी तेज होती है कि उसकी आवाज किसी को सुनाई ही नहीं देती है। और जब अलार्म बंद होने के बाद ग्रेशन के डैड चेक करने के लिए उसके कमरे में आते हैं तो ग्रेशन एक चेयर पर बैठी होती है, जिसको देखकर वो वहां से चले जाते हैं क्योंकि उनको वो सब नॉर्मल लगता है। लेकिन जैसे ही हम ग्रेशन को देखते हैं तो हमें पता चल जाता है कि ग्रेशन किसी के पोजेशन में है। उसकी आंखें पूरी तरह व्हाइट हो चुकी हैं और वो पेपर पर सिर्फ हेल लिखी जा रही है। अब यहाँ से एक बार फिर से सीन शिफ्ट होता है और हम नेक्स्ट डे ग्रेशन को अपने दोस्तों के साथ स्कूल में देखते हैं, जहां वो पहले से तो काफी अच्छी लग रही थी। यहीं ग्ली को उसके लॉकर में एक लेटर मिलता है जो किसी ने ग्ली के लॉकर में रख दिया था। और उधर दूसरी तरफ ग्रेशन मार्गरेट को एक डाइट शेक देती है जिसको वो रोज पीने लगती है। वहीं कुछ दिनों बाद हम उन्हें लॉकर रूम में देखते हैं, जहां एबी मार्गरेट को वो शेक पीने से मना करती है, लेकिन मार्गरेट उसकी बात नहीं मानती है। जबकि दूसरी तरफ ग्ली अभी भी उस लेटर को लेकर परेशान है, जिस पर ग्रेशन उसको बोलती है कि शायद ये लेटर मार्गरेट ने तुम्हारे लॉकर में रखा है, जिसको सुनकर ग्ली मार्गरेट से बात करने जाती है, लेकिन ग्ली की सारी बातें सुनकर मार्गरेट उस पर हंसने लगती है। उधर एबी लॉकर से कुछ सामान लेकर जाती है, जिसको उसने एबी को रखते हुए देख लिया था, जिसके अंदर एक पेज पर तो एंड्रास लिखा होता है और दूसरे पेज पर ग्ली की ड्राइंग के साथ हेल्प लिखा होता है, जिसको देखकर एबी समझ जाती है कि ग्ली की जान अब खतरे में है, इसलिए वो भागकर ग्ली के पास जाती है, जहां ग्ली वॉशरूम में होती है और उससे मिलने ग्रेशन आती है। वो उसे ब्राउनी खाने के लिए देती है, जिसको खाने के बाद ग्ली की तबीयत बिगड़ने लगती है, क्योंकि उस ब्राउनी में पीनट था और ग्ली को पीनट से एलर्जी थी। ग्रेशन उसकी कोई मदद नहीं करती है और वहीं पर खड़ी रहती है, लेकिन तभी एबी और बाकी के लोग आ जाते हैं। एबी समझ जाती है कि ये काम ग्रेशन का ही है। अब एबी मार्गरेट से मिलने उसके घर जाती है, जहां मार्गरेट की हालत और खराब हो चुकी थी। वो कुछ खाने की कोशिश करती है तो उसको उल्टी होने लगती है और तभी अचानक से मार्गरेट के मुंह से एक दस फीट लंबा वॉर्म निकलता है, जिसको देखकर ये दोनों घबरा जाती हैं, लेकिन मार्गरेट का डॉग आकर उसको खींचकर ले जाता है। दरअसल जो शेक ग्रेशन ने मार्गरेट को पीने के लिए दिया था उसमें इसी वॉर्म के अंडे थे। एबी इन सब चीजों को देखकर बहुत कंफ्यूज थी, इसलिए अब वो उसी लेमन ब्रदर बैंड के मेंबर क्रिस से मिलने जाती है, जहां वो उससे सवाल पूछता है और वो बताता है कि ग्रेशन को किसी शैतान ने पजेस किया है। ये लोग ग्रेशन के ऊपर एग्जॉर्सिज्म करने का फैसला करते हैं, लेकिन ग्रेशन अपनी मर्जी से इनके साथ तो चलेगी नहीं, इसलिए एबी को रात को उसके घर में जाकर उसकी ड्रिंक में स्लीपिंग पिल्स मिलानी पड़ती है। एबी उसकी ड्रिंक में पिल्स तो मिला देती है, लेकिन जब वो वहां से जाने लगती है ग्रेशन उसको देख लेती है, जो उस पर हमला कर देती है, लेकिन तभी उन पिल्स की वजह से वो वहीं पर बेहोश हो जाती है। जिसके बाद एबी और क्रिस ग्रेशन को उसी लेक हाउस में एग्जॉर्सिज्म के लिए लेकर आते हैं, लेकिन ग्रेशन के ऊपर उस जादू का कोई असर ही नहीं होता है, इसलिए क्रिस उसके ऊपर पवित्र जल डाल देता है, जिसका उस पर असर होता है और वो अजीब सी हरकतें करने लगती हैं। वो अपना नाम उन दोनों को एंड्रास बताती है, जिसको सुनकर क्रिस अपना आपा खो देता है और वो उस शैतान के साथ ग्रेशन को भी मारने की कोशिश करता है, लेकिन एबी उसको रोक लेती है। लेकिन तभी क्रिस को ग्रेशन में उसकी मॉम दिखाई देती है, जो एक कार एक्सीडेंट में मारी गई थी। वो क्रिस को मदद के लिए बुला रही थी, जिसको देखकर क्रिस समझ जाता है कि ये सब असली नहीं है, लेकिन फिर भी वो एग्जॉर्सिज्म करने से मना कर देता है और अब एबी के ऊपर सब कुछ छोड़कर वहां से चला जाता है। एबी डर डर के ग्रेशन के पास जाती है, लेकिन तभी वहां पर अंधेरा हो जाता है और ग्रेशन उसके ऊपर हमला कर देती है। एबी उससे बचने की कोशिश करती है, जिसमें ग्रेशन को चोट लग जाती है और वो भागकर उसी पुराने घर में चली जाती है, जिसके पीछे एबी भी वहां जाती है, जहां उसे ग्रेशन बेहोश मिलती है और तभी अचानक से ग्रेशन वॉमिटिंग करने लगती है, जिससे एक अजीब सा क्रिएचर बाहर आता है, जिसका नाम एंड्रास होता है। उसी क्रिएचर की वजह से ग्रेशन ये सब कर रही होती है। वो क्रिएचर ग्रेशन पर हमला करता है, लेकिन एबी उसका ध्यान अपनी ओर खींच लेती है, जिससे वो क्रिएचर अब एबी के पीछे पड़ जाता है। एबी खुद को बचाने की कोशिश करती है और इसी कोशिश में उसको वहां पर रखी बियर की बोतल दिख जाती है, जिसको देखकर उसे एक आइडिया आता है। वो उन बियर की मदद से उस अजीब से क्रिएचर एंड्रास को आग लगाकर मार देती है और जैसे ही वो क्रिएचर मरता है, ग्रेशन भी उसके पोजेशन से फ्री हो जाती है। एबी ने खुद को और ग्रेशन को उस क्रिएचर से बचा लिया था। उसने ये साबित कर दिया था कि सच्ची दोस्ती में कितनी ताकत होती है। जिसके बाद अगले सीन में हम ग्रेशन को उसका सामान शिफ्ट करते हुए देखते हैं, जो बिल्कुल ठीक लग रही है। ग्रेशन दूसरे शहर जाने के लिए तैयार हो रही है और जाते जाते वो एबी से एक प्रॉमिस करती है कि वो हमेशा उसकी बेस्ट फ्रेंड रहेगी और उससे मिलने भी आती रहेगी। जिसके बाद एबी उसे अलविदा कहकर वहां से चली जाती है और इसी के साथ ये फिल्म यहाँ पर खत्म हो जाती है। उम्मीद करते हैं कि आपको इस फिल्म की कहानी पसंद आई होगी। फिलहाल तो आज की वीडियो में बस इतना ही, लेकिन हम फिर से जरूर मिलेंगे एक और नई इंटरेस्टिंग कहानी के साथ। पर तब तक के लिए धन्यवाद।